Hello friends, मैं प्रीति आपके अपने channel Mantra education hub always is the right way में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हम लोग अपने चैनल पे ctet 2022 की Prepration कर रहे हैं, जिसमें हम स्पेसिफिक cdp के MCQs की Prepration जो है कर रहे हैं। ये सभी questions बहुत important है। आने वाले जो ctet के एग्ज़ाम हैं उनमें यही क्वेश्चन जो है आपको इसी तरीके के कॉन्सेप्ट जो है देखने को मिलेंगे, तो इसलिए इन क्वेश्चनों को या कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझिएगा। हो सकता है कि नीचे के ऑप्शन जो हैं वो चेंज हों, लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो किसी तरीके का भी ऑप्शंस नीचे दिए हों आप सही आंसर चूज कर ही लेंगे। इससे पहले भी हमने classes ली हैं, अगर आपने वो classes मिस की हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया है, वहाँ जाके जो है प्लेलिस्ट का मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, तो वहाँ जाके जो है आप वो सभी classes जो है ले सकते हैं। बिना वक्त ज़ाया किए हम क्लास को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए। आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बिना वक्त ज़ाया किए हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं। आज की क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन है, a teacher is teaching children by demonstration of a task to correct the performance of an already learned task. He is using method of teaching. यहाँ पर एक टीचर जो है बच्चे को डेमोन्स्ट्रेशन देकर एक टास्क को सिखा रही है और ये जो टास्क है ऑलरेडी बच्चे ने लर्न कर रखा है उसे करेक्ट कर रही है, जो उसकी गलतियां हैं उसे ठीक करने के लिए जो है डेमोन्स्ट्रेशन का यूज कर रही है। तो वो किस मेथड का जो है यूज कर रही है? First correction, second modelling, third imitation, fourth observation. यहाँ पर जब डेमोन्स्ट्रेशन की बात हो रही है, डेमोन्स्ट्रेशन जो होता है पूरे किसी टास्क का दिया जाता है। यहाँ पर जो है करेक्शन हम वर्ड वहाँ यूज करते हैं जहाँ बच्चे ने गलती की है, सिर्फ उसी को करेक्ट किया जा रहा हो। इमिटेशन जो है पर्टिकुलर हम स्टेप बाय स्टेप को फॉलो जब बच्चा करता है तो उसको बोलते हैं। ऑब्जर्वेशन जो होता है कि बच्चा सिर्फ ऑब्जर्व कर रहा है टीचर्स को। यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेशन की बात हुई है, यानी पूरा टास्क टीचर जो है दोबारा करके दिखा रही है जो बच्चे की गलतियां उसको ठीक करने के लिए। तो यहाँ सही आंसर है मॉडलिंग। मॉडलिंग के अंदर जो है बच्चे को पूरा का पूरा टास्क एक बार टीचर डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाती है, then बच्चा उसे देखता है और उस टास्क को जो है सीखता है। तो करेक्ट आंसर है सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to Mann and Janis, decision maker children analyse the problem, list the alternatives and weigh each option its advantages and disadvantages. His behavior reflects for.
यहाँ आपको बताना है अकॉर्डिंग टू मन और जेनिस के अकॉर्डिंग के जो डिसीजन मेकर बच्चे होते हैं वो प्रॉब्लम को पूरी तरीके से एनालिसिस करते हैं, फिर उसके लिए विकल्पों को चुनते हैं और फिर उन सभी विकल्पों के डिसएडवांटेज और एडवांटेज पे जो है फोकस करते हैं या उसके बारे में सोचते हैं। तो ये बिहेवियर क्या रिफ्लेक्ट करता है? First outgoing, second autocratic, third surveillance और लास्ट ऑप्शन है विजिलेंट।
अकॉर्डिंग टू मन और जेनिस के अकॉर्डिंग जो वर्ड यूज़ किया गया आउटगोइंग वो उन व्यक्तियों के लिए किया जाता है जो एक्सट्रोवर्टेड या सोशली बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं। सेकंड ऑटोक्रेटिक जो है वो जो है उन पर्सन के लिए यूज़ किया जाता है जो बहुत सिस्टमेटिक तरीके से जो है काम करते हैं, उसमें ना कुछ ऐड करते हैं ना वो रिमूव करते हैं, जो जैसा सिस्टम चला रहा है उसको फॉलो करने की कोशिश करते हैं। थर्ड है सर्विलेंस, ये उन लोगों के लिए या उन व्यक्तियों के लिए यूज़ किया गया है जो वो बहुत सावधान रहते हैं या डीप ऑब्जर्वेशन करते हैं पर्सन्स की, तो उन पर्सन्स के लिए जो है ये वर्ड यूज़ किया गया है। लास्ट आता है विजिलेंट। विजिलेंट जो है ये यूज़ किया गया है कह सकते हैं उन पर्सन्स के लिए जो डिसीज़न खुद लेते हैं और डिसीज़न लेने के लिए ताल मोल के चीज़ें करते हैं, वो सावधानी पूर्वक जो है काम करते हैं और एक प्रॉब्लम को किस किस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है उसे व्यवस्थित करते हैं। तो जो विकल्प जो हैं उनके उनके ऊपर विचार भी करते हैं, then उसके बाद जो है डिसीजन लेते हैं। तो हमारा सही आंसर है फॉर विजिलेंट, जो मन और जेनिस के अकॉर्डिंग डिसीजन मेकर चिल्ड्रन है जो सोच समझ के बहुत ज़्यादा सोच समझ के काम करते हैं, उनके लिए विजिलेंट वर्ड को यूज़ किया गया है according to Mann and Janis. उनके अकॉर्डिंग जो ये प्रोसेस है जो बहुत सोच समझ के प्रॉब्लम सॉल्विंग की जाती है उसको जो है ये विजिलेंट डिसीजन मेकिंग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in dash thinking a child as a problem solver evaluates the truth और लाइकलीहुड ऑफ स्टेटमेंट्स। यहाँ पर आपको बताना है नीचे दी गई थिंकिंग में से कौन सी थिंकिंग ऐसी है जिसमें बच्चा जो है प्रॉब्लम सॉल्विंग को इवेलुएट करके जो है एक ट्रुथ, एक नतीजे पर जो है पहुंच सकता है। तो फर्स्ट है abstract, second logical, third creative और फोर्थ है एस्थेटिक। एब्स्ट्रैक्ट के बारे में हम बहुत बार बात कर चुके हैं। एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग उसको कहते हैं जो आपके सामने नहीं है उसके बारे में बात करना। हम लॉजिकल थिंकिंग उसको कहते हैं जो आपके सामने स्टेटमेंट है, ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ, किस लिए हुआ, इस क्वेश्चनों का जवाब ढूंढना आपका लॉजिकल थिंकिंग कहलाता है।
क्रिएटिव थिंकिंग उस थिंकिंग को कहते हैं जिसके अंदर जो है बच्चा एक प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहा है तो उसमें अपने नए नए आइडियाज़ लाता है कि क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं इस चीज़ को। और हमारा एस्थेटिक जो होता है वो हमारा है कि हमारे नेचर जो है उसकी सराहना करना, उसके बारे में जो है बात करना। तो हमारा यहाँ पर जो बात हो रही है प्रॉब्लम सॉल्वर की हो रही है। प्रॉब्लम सॉल्विंग के से रिलेटेड जो है हमारी दो चीज़ें हैं, क्रिएटिविटी और लॉजिकल। क्रिएटिविटी के अंदर नए नए आइडियाज़ की बात हो रही है, नए नए आइडियाज़ को लेकर आना जो है उसको कहते हैं क्रिएटिविटी। तो यहाँ पे नई आइडियाज़ के बारे में कहीं बात नहीं हो रही, यहाँ ट्रुथ की बात हो रही है। ट्रुथ हमेशा हमारा लॉजिकल थिंकिंग से आता है कि कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, तर्क संगत जिसको कहते हैं। तो हमारा सही आंसर इसलिए है, इसका है टू लॉजिकल थिंकिंग के द्वारा जो है बच्चे प्रॉब्लम सॉल्वर इवेल्युएट्स करते हैं ट्रुथ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the task in which the children get experience while enjoying themselves is known as. जो बच्चे द्वारा टास्क किया जाता है अपने एक्सपीरियंसेस के द्वारा, वो एंजॉय करते हुए अपनी चीज़ों को अनुभव करते हुए चीज़ें जो सीखता है उसको क्या कहते हैं? Procedure type task, problem type task, drill and practice task and fourth consumer type task. इन चारों में से आपको सही आंसर को चूज करना है। सही आंसर है consumer type task. Consumer type task के अंदर बच्चे को एक पर्टिकुलर कार्य दे दिया जाता है, एक एक्टिविटी दे दी जाती है और उसके अंदर बच्चे को पूरे शामिल किया जाता है और वो एक्टिविटी बच्चा उसे पूरे तरीके से अपने आप से करता है। तो जब वो पूरे तरीके से उस चीज़ को अपने आप से करता है, उसमें जो भी एक्टिविटीज़ आती हैं उसमें प्रॉब्लम सॉल्विंग आएगी या उस कार्य को पूरा करने की जो जिम्मेवारी होती है उसको उसकी होती है, तो इसलिए वो उस चीज़ को इंजॉय लेकर जो है वो करता है और अपने एक्सपीरियंस जो है कलेक्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, multisensory approach in teaching learning is the simultaneous use of visual, auditory, tactile and sense to enhance learning. Multisensory approach का टीचिंग लर्निंग के अंदर यूज़ किया जाता है, जिसके अंदर विजुअल, ऑडिटरी, टैक्टाइल और सेंस का यूज़ किया जाता है इन्हेंस लर्निंग बढ़ाने के लिए। तो कौन सी सेंस आपको वो बतानी है? First perceptual, second observational, third kinesthetic और वेस्टिबुलर। यहाँ पे हम VA जो T है और चौथी हमारी है K, यानी VAKT जिसको बोला जाता है। तो K से हमारा आता है काइनेस्थेटिक, तो सही आंसर है आपका काइनेस्थेटिक, जो आपका इस अप्रोच को पूरा करती है, जो टीचिंग लर्निंग की अप्रोच है और इन्हेंस करती है, लर्निंग को बढ़ाने का काम करती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the development from central part of the body toward the peripheries और एक्सट्रीमिटीज डोनेट the. यहाँ पर आपको बताना है जो हमारा डेवलपमेंट होता है केंद्र से बाहर की ओर होता है उसको क्या बोला जाता है। बहुत बार ये क्वेश्चंस आ रहा है तो इस डेवलपमेंट के जो प्रिंसिपल है उसको ध्यान से पढ़ लीजिए, क्योंकि कभी तो सर से पाँव की ओर तो कभी जो है केंद्र से बाहर की ओर के लिए बहुत बार क्वेश्चन देखा जाता है। तो इसमें मुझे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, मेनली आंसर मैं पहला ही लगाऊंगी सीधा, उसमें है principle of proximate distal development जो है वही हमारा केंद्र से बाहर की ओर को प्रेजेंट करता है डेवलपमेंट को। सही आंसर है 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है school is an institution of socialization of children where. यहाँ आपको बताना है कि स्कूल बच्चों के सोशलाइजेशन की ऐसी संस्था है जिसमें school activity occupy the central position, second school teachers occupy the central position, third school children occupy the central position, fourth school routine occupy the central position. School में सोशलाइजेशन होता है और स्कूल जो है ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसमें child सेंटर अप्रोच का यूज़ किया जाता है, यानी child को एक केंद्र बनाया जाता है जिसके अंदर टीचर उसके अनुरूप जो है एक्टिविटीज़ करती हैं और एक्टिविटीज़ भी बच्चों के अकॉर्डिंग रखी जाती हैं। तो यहाँ पर जो है सही आंसर होगा school children occupy the central position. Third answer जो है यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है if you join a teacher fraternity and choose the dress like most of the other in your group, you are exhibiting first compliance, second conformity, third group identity, fourth obedience. यहाँ पर जब आप टीचर बन रहे हैं तो आप औरों की तरह जो है जैसे एक टीचर ड्रेस डालता है वैसे ही आप ड्रेसअप होना शुरू कर देते हैं। तो आप क्या प्रदर्शन कर रहे हैं? क्या आप कंप्लायंस यानी किसी का आदेशों का पालन कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं, यहाँ कहीं आदेश नहीं है कि एक टीचर को क्या ड्रेस डालनी है। हमारा जो है एक ग्रुप की आइडेंटिटी तो बिल्कुल नहीं, ग्रुप की कोई एक टीचर की कोई आइडेंटिटी नहीं है कि वो ऐसे ही कपड़े ही डालेगा और किसी तरीके के कपड़े डाल नहीं सकता है। ना जो है ओबीडियंस यानी किसी की आज्ञा का पालन हो रहा है। यहाँ एक टीचर का जो अनुरूप होता है या एक टीचर का जो ड्रेसिंग सेंस है डालने का, हम उसका पालन कर रहे हैं। तो हमारा सही आंसर है सेकंड कंफर्मिटी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the concept of object permanence is attended during Piaget development stage of. यहाँ पर आपको बताना है कि ऑब्जेक्ट का जो अस्तित्व है या कह सकते हैं अवधारणा कि ये है, इस तरीके का है, वो किस स्टेज में डेवलपमेंट होता है। First concrete operational, second formal operational, third sensory motor और लास्ट ऑप्शन है pre operational stage. Next question है, the concept of object permanence is attended during the Piaget development stage of. यहाँ पर आपको बताना है कि बच्चा कौन सी स्टेज के अंदर ऑब्जेक्ट्स की जो प्रेजेंस है वो पता लग जाता है कि मेरे आसपास जो है ऑब्जेक्ट्स हैं, उसके बारे में पता लगा जाता है। तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू पियाजे जो सही आंसर है सेंसरी मोटर स्टेज है। सेंसरी मोटर स्टेज के अंदर जो है उसको बच्चे को पता लगने लग जाता है अपने आसपास के इन्वायरमेंट में जो उसके चीज़ें दिख रही होती हैं उसकी प्रेजेंस का उनसे होना पता लग जाता है। कई बार जो है आपने देखा होगा या जब आपने थ्योरी पढ़ी होगी उसमें भी ये बात बोली गई है, बच्चा अपने आसपास की चीज़ों को जो है जब तक, पहले तो होता है कि सेंसरी मोटर स्टेज में जब तक सामने है उसके तो उसके लिए उसका अस्तित्व है, लेकिन कई बार जब वो स्टेज खत्म होते होते तक जब आप उस बच्चे के सामने जब उसको चीज़ को छुपा लेते हैं तो बच्चा उसके बाद उसको ढूंढना शुरू कर देता है, यानी उसकी प्रेजेंस जो है उसके लिए वहाँ पर होती है, अवेलेबल होती है, चाहे वो सामने दिख रही है या नहीं दिख रही है। तो यानी सही आंसर है थर्ड सेंसरी मोटर स्टेज। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, individualised education programme is planned from the perspective of. Individualise यानी जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में आईईपी के नाम से भी जानते हैं, उसका प्रोस्पेक्टिव क्या है उसे प्लान करने का। First open school education programme, second e learning education programme, third special education programme या fourth child centred education programme. यहाँ पर जो है सही आंसर है ओपन स्कूलिंग के में तो कभी आपको ने देखा है आईपी बनती है? बिल्कुल नहीं। ई लर्निंग प्रोग्राम यानी हमारा जो ई लर्निंग प्रोग्राम कह सकते हैं, इंटरनेट वगैरह जैसे, उसके लिए प्लान होती है, नहीं। Special education प्रोग्राम के लिए बनती है, लेकिन आईपी का जो प्रोस्पेक्टिव है वहाँ पे कह सकते हैं चाइल्ड सेंटर Education प्रोग्राम है कि हर बच्चे के लिए इंडिविजुअल जो है वो प्रोग्राम बनाया जाए, बच्चे की नीड के अकॉर्डिंग, बच्चे की स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग। तो सही आंसर यहाँ पर 3 नहीं होगा, यहाँ पर 4 होगा, child centre education programme.
आज के लिए बस इतना ही। अगर आज के कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुए हैं तो एक लाइक तो बनता है, तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा। और आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, वहाँ पे आपको और भी अपडेट्स जो हैं मिलती रहेंगी। आज के लिए बस इतना ही, एक बार फिर से हाजिर होंगी एक नई वीडियो के साथ। शुक्रिया, नमस्कार।